ओम नमस्षिवा चितावनी सूत जी बोले बिद्यमान एवं बुद्धिमान महर्षियों मुच दायक शिव छेत्रों का वरन सुनों तत्पस्चार मैं लोक रच्छा के लिए शिव सम्मन्धी आगमों का वरन करूंगा परवत वन और कान्नों सहित इस प्रित्वी का विष्टार पचास करोर योजन है भगवान सिव की आग्या से प्रित्वी शंपूर जगत को धारण करके इस्थित है भगवान सिव ने भूतल पर विभिन स्थानों में वहां के निवाशियों को कृपापुर्वक मुझ देने के लिए सीव शेत्र का निर्मार किया है कुछ शेत्र ऐसे हैं जिन्हें देवताओं तथा रिशियों ने अपना वाश अस्थान बना कर अनुग्रिहित किया है इसलिए उनमें तिर्थत्व प्रकट हो गया है तथा अन्य बहुत से तिर्थ छेत्र ऐसे हैं जो लोकों की रच्छा के लिए श्वयम प्रादुर भूत हुए हैं तिर्थ हो छेत्र में जाने पर मनुश्य को सदा अश्नान दान और जपादी करना चाहिए अन्यथा वहरोग दरिद्धता तथा मुकता आजि दोसों का भागी होता है जो मनुश्य इस भारत वर्ष के भीतर मृत्तिव को प्राप्थ होता है वह अपने पुंद्य के फल से ब्रह्मलोक में वाश करके पुंद्य छय के पस्चाथ पुनह मनुश्य योनी में ही जन्म लेता है पापी मनुश्य पाप करके दुर्गती में ही पढ़ता है ब्रामणो पुंद्य छेत्र में पाप कर्म किया जाए तो वह और भी दृढ हो जाता है अतह पुंद्य छेत्र में निवास करते समय सुच्म से सुच्म अथवा थोड़ा सा भी पाप न करें शिंधू और सतद्रू सतलर नदी के टट पर बहुत से पुंद्य छेत्र हैं सरश्वती नदी परम पवित्र और साथ मुखवाली कही गई है अर्थाग उसकी साथ धाराएं है बिद्यवान पुरुष सरश्वती के उन उन्धाराओं के टट पर निवास करें तो वह क्रम सह ब्रह्म पद को पा लेता है हिमाले परवत में निकली हुई पुंद्य सलीला गंगा शव मुखवाली नदी है उसके टट पर कासी प्रियाग आदी अनीक पुंद्य छेत्र है वहां मकर रासी के सुर्य होने पर गंगा की टट भूमी पहली से भी अधिक प्रसस्त एवं पुंद्य दायक हो जाती है शोरभद्र नदी की दस धाराएं है वह ब्रिहश्पती के मकर रासी में आने पर अतियन पवित्र तथा अभिष्ट फल देने वाला हो जाता है उस्व में वहां अश्णान और रुपवास करने से बिनायक पत की प्राप्ती होती है पुंद्य सलीला महा नदी नर्मदा के 24 मुख सोत है उसमें अश्णान तथा उसके तकपर निवास करने से मनुष्य को वैश्रोपत की प्राप्ती होती है तमसा के बारह तथा रेवा के दस मुख है परम पुंद्य मैं गुदावरी के 21 मुख बताए गए है वह ब्रमहत्या तथा गोवध के पाप का भी नास करने वाली एवं रुद्रलोक दीने वाली है क्रिश्रावेरी नदी का जल बड़ा पवित्र है वह नदी समस्त पापो का नाश करने वाली है उसके अठारह मुख बताए गए है तथा वह बिश्रु लोक प्रदान करने वाली है तुंग भद्रा के दस मुख है वह ब्रमह लोक देने वाली है पुंड्य सलीला शुवर मुक्की नौ मुक कहे गए है ब्रमह लोक से लोटे हुए जीव उसी के तट पर जन्म लेते है सरश्वती नदी पंपासरोवर कन्या कुमारी अंतरीम तथा सुवकारक श्वेत नदी एस सभी पुंड्य छेत्र है इनके तट पर निवास करने से इंद्र लोक की प्राप्ती होती है शहापरवत से निकली हुई महानदी कावेरी परम पुंड्य मै है उसके 27 मुख बताए गए है वह शंपूर अभिष्ट वस्तुओं को देने वाली है उसके तट श्वर्ग लोक की प्राप्ती कराने वाले तथा ब्रम्हा और विश्डू का पद देने वाले है कावेरी के जो टट सैवचेत्र के अंतरगत है वे अभिष्ट फल देने के साथ ही शिव लोक प्रदान करने वाले भी है नैमसारड्य तथा बद्रिकास्रम में शुर्य और ब्रिहस्पती के मेश रासी में आने पर यदि एस्नान करे तो उस समय वहां किये हुए एस्नान पूजानादी को ब्रम्हलोक की प्राप्ती करने वाला जानना चाहिए शिंग और करकरासी में शुर्य की सक्रान्ती होने पर शिंधु नदी में किया हुआ अस्नान तथा केदार तिर्थ के जल का पान एवं अस्नान ग्यान दायक माना गया है जब ब्रिहस्पती सिंग नासी में इस्थित हों उस समय सिंग की सक्रांती से युक्त भाद्रपद मास में यदि गोदावरी के जल में असनान किया जाए तो वह शिव लोग की प्राप्ती कराने वाला होता है अईशा पूर्वकाल में श्वयम भगवान सिव ने कहा था जब सूर्य और ब्रिहस्पती कन्या रासी में इस्थी थों तब यमना और सौण भाद्र में असनान करें वह असनान धर्मराद तथा गरेश जी के लोक में महानभोग प्रदान कराने वाला होता है यह महर्ष्यों की मान्यता है जब सूर्य और ब्रिहस्पती तुला रासी में इस्थी थों उस समय कावेरी नदी में असनान करें वह असनान भगवान विश्रू के वचन की महिमा से शंपूर अभिष्ट वस्तों को देने वाला माना गया है जब सूर्य और ब्रिहस्पती ब्रिश्चिक रासी पर आ जाएं तब मार्ग सीस के महीने में नर्मदा में असनान करने से स्री विश्रू लोग की प्राप्ती हो सकती है शूर्य और ब्रिहस्पती के धन रासी में इस्थित होने पर शुवड मुखरी नदी में किया हुआ असनान शीव लोग प्रदान करने वाला होता है जैसा की ब्रह्मा जी का वचन है जब सूर्य और ब्रिहस्पती मकर रासी में इस्थित हों उस समय माघमास में गंगा जी के जल में असनान करना चाहिए ब्रह्मा जी का कथन है की वह असनान शीव लोग के पश्चार ब्रह्मा और विश्रू के साथ सुख भोगने के अंत में मनुष्य को ज्यान की प्राप्ती हो जाती है माघमास में तथा सुर्य के कुम्भ रासी में इस्थित होने पर फार्गुन मास में गंगा जी के टटपर किया हुआ असराद पिंडदान अथवा तीलोदकदान पिता और नाना दोनों कुलों के पित्रों की अनेकों पिढ़ियों का उध्यार करने वाला माना गया है शुर्य और ब्रिहस्पती जब मीन रासी में इस्थित हों तब किश्वेरी नदी में किये गए अश्नान की रिशियों ने प्रशंसा की है उन-उन महीनों में पुर्वक तीर्थों में किया हुआ अश्नान इंद्रपद की प्राप्ती कराने वाला होता है विद्यमान पुरुष, दंगा अथवा काबेरी नदी आश्रे लेकर तेर्थ करें ऐसा करने से ततकाल किये हुए पाप का निश्य ही नास हो जाता है रुद्र लोग प्रदान करने वाले बहुत से छेत्र हैं तामरपढ़ी और वेगवती ए दोनों नदिया ब्रह्म लोग की प्राप्ती रूप फल देने वाली है इन दोनों के टड़ पर कितने ही श्वर्ग दायक छेत्र हैं इन दोनों के मध्य में बहुत से पुन्दि दायक छेत्र हैं वहा निवाश करने वाला बिद्यवान पुरूष वैसे फल का भागी होता है सदाचार उत्तम बृत्ती तथा सद्भावना के साथ दयाभाव रखते हुए विद्यवान पुरूष को तिर्थ में निवास कराना चाहिए अन्यथा उसका फल नहीं मिलता पुन्दि छेत्र में किया हुआ थोड़ा सा पुन्दि भी अनेक प्रकार से ब्रिधी को प्राप्थ होता है तथा वहां किया हुआ छोटा सा पाप भी महान लगता है यदि पुन्दि छेत्र में रहकर ही जीवन बिताने का निश्चे हो तो उस पुन्दि संकल्ब से उसका पहले का सारा पाप ततकार नश्ट हो जाएगा केंटी पुन्दि को अईश्वर्य दायक कहा गया है प्रामणो ते थुवास्त